जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे। दोस्तों इस वीडियो में हम बात कर लेते हैं कि विभिन्न स्तरों पे नागरिक शास्त्र शिक्षण के क्या उद्देश्य हो सकते हैं या फिर क्या लक्ष्य होते हैं। सिंपल सी भाषा में अगर आप नागरिक शास्त्र पढ़ाते हैं बच्चों को तो उसका फ़ायदा क्या है, लाभ क्या है, किस उद्देश्य से आप पढ़ाते हैं, तो आइए इस छोटी सी वीडियो में हम डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि प्राथमिक स्तर पे नागरिक शास्त्र शिक्षण के क्या उद्देश्य हैं, क्या लक्ष्य हैं। तो हम सबको पता है कि प्राथमिक स्तर में कक्षा एक से पाँच तक आती है। अब इस स्तर पे छात्र कहानी कहना तथा सुनना अधिक पसंद करते हैं, ठीक है, ये बात तो सही है। तो इसके अतिरिक्त उनकी आयु ऐसी होती है कि उनको सरलता से प्रभावित किया जा सकता है, आसानी से आप उन्हें प्रभावित कर सकते हैं। स्पेलिंग थोड़ी सी मिस्टेक। अतः इस समय उन उनमें जिन आदतों एवं गुणों का विकास कर दिया जाएगा वो उनके भावी जीवन की आधारशिला का कार्य करेंगी। बचपन में आप बच्चों को आप जो सिखा देंगे ना, उसके भविष्य का आधार बन जाती है, उसी के आधार पे उसके भविष्य का निर्माण होता है। इसीलिए कहा गया कि इस समय आप जिन आदतों एवं गुणों का विकास कर देंगे वो क्या होंगे, उनके भविष्य जीवन के लिए क्या हो जाएगी, आधार का कार्य करेगी। इसलिए इस स्तर पर नागरिक शास्त्र शिक्षण के निम्नलिखित उद्देश्य हो सकते हैं। यहाँ पे कुछ उद्देश्य दिए गए हैं, बड़ा आसानी से सावधानी से आप इसको समझ जाइए। तो पहला उद्देश्य क्या हो सकता है दोस्तों, छात्रों में चरित्रिक गुणों का विकास करना, मतलब बच्चों में एक अच्छा चरित्र का निर्माण करना, जो हमेशा सत्य बोले, झूठ ना बोले, चोरी ना करे, तो इन सब गुणों का उनका निर्माण करना, ठीक है। इसके लिए क्या करेंगे, विभिन्न काल्पनिक एवं वास्तविक पात्रों की कहानियों का सहारा लिया जा सकता है। इस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए इतिहास से सह संबंध स्थापित किया जाना चाहिए, मतलब बताना चाहिए कि किस प्रकार से इतिहास में लोगों ने सत्य के मार्ग पर चलकर दुनिया में अपना और देश का नाम रोशन किया। तो इस प्रकार से आप पहला आपका नागरिक शास्त्र शिक्षण का उद्देश्य ये होना चाहिए कि बच्चों में, छात्रों में क्या होना, चरित्र के गुणों का विकास करना। दूसरा दोस्तों, छात्रों में विभिन्न उत्तम आदतों का निर्माण करना जिससे अनुशासित जीवन व्यतीत करना सीख सकें। ओके, चलिए अगला देखते हैं, छात्रों में उत्तम जीवन आदतों का निर्माण करना हमने देख लिया। छात्रों में देश प्रेम एवं राष्ट्रीय भावना का विकास करना, इसके लिए भी कहानियों का सहारा लिया जा सकता है। ये सब किस क्या हो रहा है दोस्तों, नागरिक शास्त्र शिक्षण के उद्देश्य से हम देख रहे हैं। छात्रों में अंतर्राष्ट्रीय भावना का विकास के लिए पृष्ठभूमि तैयार करना, छात्रों में मानसिक शक्तियों का विकास करना और स्थानीय संस्थाओं एवं नेताओं से नेताओं से अवगत कराना का मतलब प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है, हमारा जिला कहाँ है, हमारे देश की राजधानी या प्रदेश की राजधानी कहाँ है, इस प्रकार के स्थानीय संस्थाओं एवं नेताओं के से अवगत कराना। राष्ट्रीय एकता के प्रतीकों के प्रति सम्मान तथा अपनत्व की भावना कि हमारा देश का ये नक्शा है, हमारे देश का ये झंडा है, हमारा राष्ट्रगान क्या है, इन सब के प्रति बच्चों के अंदर सम्मान की भावना का निर्माण करना, ये हमारा प्राथमिक स्तर पर नागरिक शास्त्र शिक्षण के उद्देश्य हो गए। दोस्तों ये जो पॉइंट है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कई बार आपसे केवल ये पूछ लेता है कि माध्यमिक स्तर पर नागरिक शास्त्र शिक्षण के उद्देश्यों की व्याख्या करिए, तो इस प्रकार से दोस्तों ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें क्या है, इस स्तर पर छात्र किशोरावस्था के निकट पहुंचने लगते हैं। उनकी मानसिक शक्तियों का भी कुछ सीमा तक विकास हो जाता है। वे वास्तविकता में अधिक आस्था रखते हैं। अतः इस पर नागरिक शास्त्र की शिक्षा निम्नलिखित उद्देश्यों को ध्यान में रखकर दी जा सकती है। तो माध्यमिक स्तर पे क्या हो सकता है दोस्तों नागरिक शास्त्र शिक्षण का उद्देश्य? छात्रों में नागरिक कुशलता एवं दायित्व समझने की भावना का विकास करना। एग्जाम्पल यहाँ पे देखिए, मतलब आप नागरिक, अपने नागरिक होने का दायित्व को समझें, मतलब देश की हिफाजत करने की सोच रखना, देश में गंदगी ना फैलाना, मतलब एक दूसरे की मदद करना, एक अच्छा नागरिक बनना। ओके, छात्रों को नागरिक कर्तव्यों एवं अधिकारों का सैद्धांतिक एवं व्यवहारिक ज्ञान प्रदान करना, ठीक है, कि एक नागरिक का क्या कर्तव्य है, क्या अधिकार हैं, ठीक है। छात्रों में राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना को दृढ़ बनाना और मजबूत बनाना और छात्रों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण को परिपक्व बनाना, जिससे वो सत्य एवं असत्य तथा प्रचार एवं वास्तविकता में अंतर समझ सके, क्या सही है क्या गलत है, क्या प्रचार है और क्या वास्तविकता है। चलिए, छात्रों को स्वतंत्र चिंतन एवं निर्णय के लिए अवसर देना, मतलब वो खुद से स्वतंत्र हो सके, वो देख सोच सके कि हमारे लिए कौन सा नेता सही है, हमारे लिए कौन सा विषय सही है, हमें किस क्षेत्र में आगे बढ़ना है। छात्रों को देश के सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक आदि क्षेत्रों की समस्याओं से अवगत करा के उनके समाधान के लिए तत्पर बनाना, ठीक है। और नैतिक चरित्र के गुणों का यहाँ पे ध्यान से देखिए कि नैतिक चरित्र के गुणों का विकास करना, परंतु इनका विकास उदाहरण एवं व्यवहारिक क्रियाओं के माध्यम से किया जाना चाहिए। मतलब नैतिक चरित्र का आप अगर विकास करेंगे तो व्यवहारिक, मतलब वो प्रैक्टिकल करके सीखें। ओके, शासन के रूपों एवं लोकतांत्रिक जीवन के ढंगों से अवगत करना, उन्हें लोकतांत्रिक ढंग से जीवन व्यतीत करने के लिए अवसर प्रदान किया किया जाए और राजनीतिक दले दलों एवं उनके कार्यक्रमों का ज्ञान दिया जाए कि जो भी राजनीतिक दल हैं, जैसे राजनीतिक पार्टियां हो गई, और उनके कैसे कार्य करने, उनकी आइडियोलॉजी क्या है, इस सब का ज्ञान कराना, भावनात्मक एकता की भावना का विकास करना। तो दोस्तों ये हो गए टोटल। आ, आपने देखा कि हमने 10 उद्देश्य देखे किसके बारे में, माध्यमिक स्तर पे, और हमने 7 उद्देश्य देखे दोस्तों प्राथमिक स्तर पे। ये बड़ा अच्छा प्रश्न है, बड़ा अच्छा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ऐसे सवाल पूछा जाता है, 101% आपसे एक सवाल तो जरूर पूछा जाएगा कि नागरिक शास्त्र के शिक्षण के उद्देश्य। अब अगर लॉन्ग में पूछता है दोस्तों तो आप दोनों स्तर पे लिख दीजिए, शॉर्ट में पूछता है तो केवल सामान्य उद्देश्य में सिर्फ 4 5 10 जो भी आपको लिखना है लिख दीजिए। आपसे अक्सर सवाल इस प्रकार से पूछ लेता है कि माध्यमिक स्तर पर दोस्तों, माध्यमिक स्तर पर नागरिक शास्त्र शिक्षण के क्या उद्देश्य है, तो इस प्रकार से आप केवल नागरिक शास्त्र माध्यमिक स्तर पर लिखेंगे। चलिए दोस्तों इस वीडियो को हम यहीं खत्म करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आई होगी, एग्जाम में आएगा तो आप लिख लेंगे। बाकी के और इंपॉर्टेंट वीडियोस हम आज ही जल्द से जल्द आपको अपलोड करेंगे, प्लीज़ उस वीडियो के लिए तैयार रहिए। इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिए प्लीज़। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके हमें जानकारी दे, कमेंट में अपना फीडबैक जरूर दे दोस्तों।
और चैनल से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। आप चाहे तो हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, ये हमारी इंस्टा आईडी है janetalk जीरो वन के नाम से है, तो आप हमसे इंस्टा पे भी जुड़ सकते हैं दोस्तों। ठीक है, मुझे खुशी होगी अगर आप हमसे वहाँ से जुड़ते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। अगले वीडियो के में हम कुछ और प्रश्न को देखेंगे, तब तक अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।